हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज की वीडियो में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो अच्छी लगे तो बस यही रिक्वेस्ट है कि इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए वीडियो की तरफ।
व्रत वाली paneer bhurji बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहले कोई कढ़ाई या पैन को हम गैस पे चढ़ा लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। इसमें हम डालेंगे दो चम्मच के लगभग घी, क्योंकि vrat का जो खाना है वो घी में ही बनता है। तो घी डालने के बाद में हम इसमें डाल देंगे जीरा। ध्यान रहे कि घी बहुत ज़्यादा गर्म ना हो पाए, क्योंकि घी बहुत जल्दी जलने लगता है। जीरा जैसे ही पकना स्टार्ट हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे फ्लेवर के लिए और टेस्ट के लिए अदरक। तो एक चम्मच हमने यहाँ पे बारीक कटा हुआ अदरक डाल दिया है। अदरक को जब भी यूज़ करें इस तरीके से तो अदरक का ऊपर का जो पतला छिलका होता है उसे ज़रूर हटा दें। इसी के साथ साथ हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च, इसे तीखा और चटपटा बनाने के लिए, क्योंकि व्रत में आप मीठा और फ्रूट्स खा खा के काफ़ी बोर हो जाते हैं, तो जब आपको चटपटा खाने का मन करे तो इस तरीके से इसे आप ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पर हरी मिर्ची और अदरक को हम घी के साथ में अच्छे से पका लेंगे। फ्लेम को हम कहीं पर भी हाई नहीं करेंगे, लो और मीडियम फ्लेम पर ही पूरी रेसिपी को बनाएंगे। तो अब क्योंकि हमें यहाँ पे प्याज वगैरह नहीं इस्तेमाल करना है, इसलिए यहाँ आपको जो है टमाटर की मात्रा थोड़ी ज़्यादा रखनी होगी। तो घी में ही हम थोड़े सूखे मसाले भी फ्राई कर लेते हैं, पका लेते हैं, जैसे कि बिल्कुल थोड़ी सी हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर बिल्कुल ऑप्शनल है क्योंकि हमने हरी मिर्च डाल रखी है। अगर आप हरी मिर्च और लाल मिर्च नहीं डालना चाहते तो आप काली मिर्च भी डाल सकते हैं। अब इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर बारीक काट करके डाल देंगे और इस मसाले के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे भी हम पक जाने देंगे। तो क्योंकि अब आप चाहे तो घी की मात्रा इसमें ज़्यादा भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे अपने हेल्थ का भी ध्यान रखा हुआ है थोड़ा सा। तो अभी यहाँ पर हमने सेंधा नमक डाल दिया है, इससे इस सब्ज़ी को टेस्ट भी मिलेगा, भुर्जी को, और टमाटर को सॉफ्ट करने में भी मदद मिलेगी। तो अब इसे पकाने के लिए हमें थोड़ा सा पानी की सहायता लेनी होगी। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाल देंगे, दो तीन चम्मच के जितना, इससे ज़्यादा नहीं, और धीमी आंच पे इसे एक दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। आप चाहे तो इसे कवर करके छोड़ सकते हैं। टमाटर का अच्छे से सॉफ्ट होना यहाँ पे काफ़ी ज़रूरी है, तभी जो है एक अच्छा सा टेस्ट आ पाएगा और जो घी है थोड़ा थोड़ा वो भी रिलीज़ हो जाएगा। अगर आपको घी बहुत ज़्यादा कम लगे तो आप बाद में थोड़ा सा घी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर टमाटर काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो चुके हैं। तो मुझे घी थोड़ा सा कम लग रहा है, इसमें जो है शाइनिंग कम लग रही है, तो मैं बीच में ही थोड़ा सा घी, बिल्कुल आधी चम्मच के जितना घी यहाँ पे डाल लूँगी इस स्टेज पर, जब ये मसाला हमारा पक चुका होगा। और एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को आप बिल्कुल लो रखिएगा। दोस्तों अगर और भी आप वीडियोस देखना चाहते हैं व्रत की, ढेर सारी वीडियो मेरे चैनल पे आपको मिल जाएंगी। प्लेलिस्ट में जाके व्रत रेसिपीज़ में आप देख सकते हैं। जो भी आपको अच्छी लगे उसमें से ज़रूर नवरात्रि में या फिर किसी भी व्रत में आप ट्राई करें। मैंने यहाँ पर जो है पनीर को मैश करके डाल दिया है। तो पनीर को बहुत ज़्यादा ना मैश करें, हल्का सा मोटा मोटा ही रखें, यानी कि थोड़े से टुकड़े रहने चाहिए। धीमी आंच में इसे एक मिनट तक हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसी बीच में हम इसमें डालेंगे दो चम्मच के जितना दूध। ये पका हुआ दूध है।
दूध डालने से जो है इसे इसके मसाले जो हैं अच्छे से फूल जाएंगे और जो है पनीर के साथ में मिक्स हो पाएंगे ठीक तरीके से। और दूध डालने से आप इसे अगर ग्रेवी भुर्जी बनाना चाहते हैं तो भी आप दूध डाल सकते हैं, और ज़्यादा दूध डाल सकते हैं तो ग्रेवी वाली भुर्जी थोड़ी सी बनके तैयार हो जाएगी। तो बस इस भुर्जी में हमने दूध मिला दिया है। अब लो फ्लेम पे इसे एक मिनट के लिए पका देंगे। आप यहाँ नमक वगैरह टेस्ट कर लें और आपकी जो paneer bhurji है वो तैयार है। हरा धनिया है तो उसे डालकर ज़रूर सर्व करें। और दोस्तों इसे आप कुट्टू का आटा या सिंघाड़े के आटे की रोटी या फिर पूरी बना के खा सकते हैं, या फिर आप ऐसे ही खाना चाहते हो इसे ऐसे ही भी खा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा प्लीज़।